आतं से निपटना सपा बसपा के बसकी बाती नहीं है मुझे बताईए भाई ये जितने प्रधान मंत्री के चहरे आज बाजार में गूम रहे हैं आठ लोग चुनाव लड़ रहे हैं वो भी कहता है प्रधान मंत्री बनेगा 20 लोग चुनाव लड़ रहे हैं वो भी कह रहे हैं, प्रधान मंत्री बनेगा 30 लोग चुनाव लड़ रहे हैं, वो भी कह रहे हैं, प्रधान मंत्री बनेगे इतने सारे चेहरे हैं, मुझे बताइए इन सारे चेहरों में हिम्मत के साथ सीना तान करके आतंगबाद के खिलाब कौन लड़ सकता है पुरा विश्वास है आपको पुरा विश्वास है भाईयो बेनो ये सपा बसपा कॉंग्रेस वाले तो ऐसे लोग है जो गली के गुंडे तक पर भी लगाम नहीं लगा पाते ये आतंगबाद पर लगाम क्या लगाएंगे और वही वोट कटुआ कॉंग्रेस की रक्षा नहीं थी ये वोट कटुआ हमारे देश के जवानों के सर कटुआए अब चुनाओं में वोट कटुआने के लिए निकले है आतंगबाद और नक्षलबाद को प्रोट सहित करने वाले ही लोग है साथियों कॉंग्रेस कहती है कि हमारे सैनिकों को मिला सुरक्षा कवच उनको मिला विशेश कानून ही वो आकर के हटा देगी कॉंग्रेस कह रही है कि देश द्रो का कानून ही हटा देगी कॉंग्रेश चाहती है कि भारत के टुक्डे टुक्डे होने के नारा लगाने वाले, मा भारती को गाली देने वाले, नक्षलवादियों को मदद करने वाले, हमारे वीर जवानों को पत्थर मारने वाले, साम मौच करे आप चाहते हैं ये लोग मौच करें, आप चाहते हैं मौच करें, ये लोग जेल में सडने चाहिए कि नहीं सडने चाहिए, कानून कानून का काम करें या न करें, लेकिन कानूनी हटा देंगे तो क्या करोगे, ये कॉंग्रेश खुले आम, कानून हटाने की बात कहती है, कॉं हमारे वीर जवान कोड कचरी में केश भुगतते रहें वकीलों को पैसे देते रहें बाई और बहनों इस धर्ती ने तो सहीद रामचंद्र राजा उदित नारायन जैसे अनेक क्रांति वीर दिये हैं क्या देवरिया हमारा पुरवाणचल देष द्रोईयों को खुली छुट देने वालों का कभी भी गलती से भी साथ दे सकता है क्या दे सकता है क्या ऐसी सोच रखने वालों को आप सजा सजा देंगे क्या आप सजा देंगे क्या डीला डॉला कैसे करेंगे मजबूती से देंगे क्या कि साथियों यह लोग दिल्ली में इसलिए सरकार बनाना चाहते हैं ताकि उनके परिवारों उनके कारोबारियों को फिर से लूट खुसूट करने का लाइसंस मिल सके कोई कोईला खाएगा कोई टेलीफोन में गोटाला करेगा कोई सेना के साज और सामान में लूट करेगा यहां तो ऐसे लोग हैं जो इट, पत्थर, बालू, रेत, जमीन और ताजमहाल और तोंटी तक को नहीं छोड़ते